ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna यूट्यूब चैनल पर। हरतालिका तीज का व्रत नौ का होगा या दस का, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, व्रत किस विधि से रखें और कौन से ऐसे उपाय करें जिससे पुत्र धन की प्राप्ति हो, यह संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें। जो भी चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें। हरतालिका तीज सुहागिन महिलाओं के लिए महत्वपूर्ण पर्व माना जाता है। इस दिन महिलाएं अखंड सौभाग्य और अपने वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए व्रत रखती हैं। इस व्रत में महिलाएं माता गौरी से सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद मांगती हैं और व्रत निर्जल रखा जाता है। इसी कारण यह व्रत कठिन व्रतों में से एक माना जाता है। वही कुंवारी कन्याएं भी हरतालिका तीज व्रत रखती हैं। उनके द्वारा यह व्रत विशेष ही शुभ है और सुयोग्य वर की प्राप्ति के लिए रखा जाता है। हरतालिका तीज व्रत के लिए मायके से महिलाओं के लिए श्रृंगार का सामान, मिठाई, फल और कपड़े भेजे जाते हैं। हरतालिका तीज व्रत भाद्रपद शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हर साल रखा जाता है। इस साल यह व्रत 9 सितंबर गुरुवार का रखा जाएगा। गुरुवार को यह व्रत रहने से इसका महत्व तो और ज्यादा बढ़ जाता है। हरतालिका तीज का व्रत सभी मनोकामनाओं को पूरा करने वाला है। तृतीया तिथि 8 सितंबर दिन बुधवार को तीन बजकर के उनसठ मिनट से प्रारंभ हो जाएगी। यह तिथि 9 तारीख की रात्रि गुरुवार को रात के दो बजकर चौदह मिनट तक रहेगी। प्रातःकाल पूजा का शुभ मुहूर्त 9 सितंबर गुरुवार को सुबह छह बजकर के पांच मिनट से सुबह आठ बजकर के तैंतीस मिनट तक यह व्रत का जो पहला शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह का। शाम का छह बज के तैंतीस मिनट से आठ बज के इक्यावन मिनट तक प्रदोष काल में व्रत का शुभ मुहूर्त रहेगा। तो इस शुभ मुहूर्त में आप भगवान शिव की और माता पार्वती जी की पूजा करें। सुबह जल्दी उठें और स्नान कर स्वस्थ कपड़े पहने। बालू रेत से भगवान शिव और माता पार्वती की प्रतिमा बनाएं। एक कलश में जल भरकर उसमें सुपारी, अक्षत और सिक्का डालें। उसमें थोड़े से चावल डालें। उस कलश की स्थापना अष्टदल कमल की आकृति पर करें। कलश के ऊपर आम के पत्ते लगाकर नारियल रखें। चौकी पर पान के पत्ते व चावल रखें। माता पार्वती, गणेश जी और भगवान शिव को तिलक लगाएं। घी का दीपक जलाएं और धूपबत्ती भी जलाएं। उसके बाद भगवान शिव को उनके प्रिय बेलपत्र, धतूरा, भांग, समी के पत्ते आदि अर्पण करें। भगवान शिव का पंचामृत से अभिषेक भी करें। भगवान गणेश, माता पार्वती को पीले चावल और शिवजी को सफेद चावल अर्पण करें।
पार्वती जी को श्रृंगार का पूरा सामान अर्पण करें। भगवान शिव और गणेश जी को जनेऊ अर्पण करें। देवताओं को कलावा, मोली आदि अर्पण करें। Hartalika Teej की कथा भी सुने। जब आप कथा सुन रहे हो तो उस समय हाथ में जल लेकर के संकल्प करना चाहिए। Teej पर संध्या को पूजा करने के बाद चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है। फिर उन्हें भी रोली, अक्षत और मोली अर्पण करें। चांदी की अंगूठी और गेहूं के दानों को हाथ में लेकर चंद्रमा को अर्घ देते हुए अपने स्थान पर खड़े होकर परिक्रमा करें। Hartalika का शाब्दिक अर्थ ही की बात करें तो ये दो शब्दों को मिलाकर बनता है, हरत और आलका। हरत का अर्थ होता है अपहरण और आल का अर्थात सहेली। इस संबंध में एक पौराणिक कथा मिलती है जिसके अनुसार पार्वती जी की सखियां उनका अपहरण करके जंगल में ले गई थी ताकि पार्वती जी अपने पिता से दूर जाकर के उनकी इच्छा के विरुद्ध भगवान शिव की आराधना कर सकें, क्योंकि उनके पिता ने भगवान विष्णु से अपनी पुत्री का विवाह का वचन दिया था। अपनी सखियों की सलाह से पार्वती जी ने घने वन में एक गुफा में भगवान शिव जी की आराधना की। भाद्रपद तृतीया शुक्ल के दिन हस्त नक्षत्र में पार्वती जी ने मिट्टी से शिवलिंग बनाकर विधिवत पूजा की और रात भर जागरण किया। पार्वती जी के तप से खुश होकर भगवान शिव ने माता पार्वती को पत्नी के रूप में स्वीकार किया। माता पार्वती ने कई वर्ष तक कठोर तप किया। उन्होंने भूखे प्यासे रह करके इस व्रत को किया। उन्होंने पत्ते खा करके पानी की जगह पर हवा का पान करके व्रत को किया। इस व्रत के करने से भगवान शिव ने प्रसन्न होकर के उनको वरदान दिया। उसके बाद में जब उनके पिता को पता चला तो वह खोजते हुए वहां पर आए और उन्होंने पार्वती जी के उस वचन को भी माना जो पार्वती जी चाहती थी कि भगवान शिव से उनका विवाह हो जाए। इस दिन सुहागन महिलाओं को माता पार्वती जी के सामने सुहाग की चीजें रखनी चाहिए। माता पार्वती जी के सामने आप सिंदूर भी रखें। उस सिंदूर से माता पार्वती को टीका लगाएं। उस सिंदूर से आप अपनी मांग भरें, सिंदूर को संभाल करके रखें। इस दिन भगवान शिव को बेलपत्र और धतूरा अर्पण किया जाता है, जिससे पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद मिलता है। यह व्रत बहुत ही बड़ा और श्रेष्ठ व्रत माना जाता है। इस व्रत के करने से गृहस्थ जीवन खुशहाल रहता है, हर प्रकार की मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। जो व्यक्ति इस दिन भगवान शिव का अभिषेक करते हैं, पुत्र प्राप्ति की मनोकामना बोल करके उनकी पुत्र की मनोकामना पूरी हो जाती है।
इस दिन भगवान शिव के सामने आप अपनी मनोकामना बोलें और चमेली के पुष्प भगवान शिव को अर्पण करें। Hartalika Teej का व्रत करने से पति की आयु लंबी होती है, मन चाहे वर की प्राप्ति भी होती है। इस व्रत के पुण्य से संतान वृद्धि भी होती है, यानी संतान की प्राप्ति भी होती है। तो इस दिन आप यह पूजा करें। साथ ही इस दिन नौ राशियां भी बहुत ही भाग्यशाली हैं। इस दिन आप गौ माता का पूजन भी करें। भगवान शिव की जब आप पूजा कर रहे हो तो उस समय थोड़े से गेहूं के दाने शिवलिंग पर चढ़ा देने चाहिए। ऐसे पुत्र प्राप्ति का योग बन जाता है जिनके भी पुत्र नहीं हो रहा है। इस व्रत को नियम पूर्वक करने से हर प्रकार के मनोरथ पूरे हो जाते हैं। कुछ बातों का भी ध्यान रखना चाहिए। इस दिन घर में लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। घर के अंदर तामसिक भोजन बिल्कुल ना बनाएं। गर्भवती महिलाएं जिनके छह महीने से ऊपर का गर्भ है तो वो विशेष रूप से ध्यान रखें। अगर बस की हो तो व्रत रखें, नहीं तो पूजा करें। स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखते हुए ये व्रत करें। आप अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें कि आपके स्वास्थ्य पर किसी भी प्रकार की कोई परेशानी ना आए। अपने बराबर का एक धागा नाप करके पीपल वृक्ष पर जरूर बांध करके आए, अपनी मनोकामना बोल करके। इससे पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं। घर में परिवार में खुशहाली रहती है। तो ये Hartalika Teej की पूरी जानकारी थी। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सबको पता चल सके। और साथ ही इस दिन ये उपाय भी करें, भगवान शिव की पूजा करें, सफ़ेद आग के पुष्प भगवान शिव को अर्पण करें, जिससे आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। जो भी चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बगल में घंटी के बटन को जरूर दबाएं। कमेंट में आप ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।